साथियों, कहा जाता है कि 21वीं सदी एशिया की सदी है। ये भी तय है कि 21वीं सदी के विकास का रास्ता हिंद महासागर से होकर के ही निकलेगा। और इसलिए हिंद महासागर की हमारी सरकार में, की नीतियों में एक विशेष उसका स्थान है, विशेष जगह है। ये अप्रोच हमारे विजन में झलकती है। मैं इसे एक स्पेशल नाम से भी उल्लेख करता हूं, सागर, S A ji A R. और जब मैं सागर कहता हूं, यानी कि security and growth for all the region, Sagar. हम हिंद महासागर में अपने वैश्विक, सामरिक और आर्थिक हितों को लेकर पूरी तरह सजग हैं, सतर्क हैं। और इसलिए भारत की मॉडर्न और मल्टी डायमेंशनल नौसेना पूरे क्षेत्र में शांति के लिए, स्थायित्व के लिए आगे बढ़कर के नेतृत्व कर रही है। जिस तरह भारत की राजनीतिक और आर्थिक मैरीटाइम पार्टनरशिप बढ़ रही है, क्षेत्रीय फ्रेमवर्क को मजबूत किया जा रहा है, उससे इस लक्ष्य की प्राप्ति और आसान नजर आती है। साथियों, समुद्र में निहित शक्तियों हमें राष्ट्र निर्माण के लिए आर्थिक शक्ति प्रदान करती है और इसलिए भारत उन चुनौतियों को लेकर भी गंभीर है जिनका सामना भारत ही नहीं बल्कि इस क्षेत्र के अलग-अलग देशों को भी करना पड़ता है। चाहे समुद्र के रास्ते आने वाला आतंकवाद हो, पायरेसी की समस्या हो, ड्रग्स की तस्करी हो, भारत इन सभी चुनौतियों से निपटने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है।